समता आवाज़ आवाज़ भारत की देख रहे सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज हमें नई दिल्ली, हमारे साथ हैं कुछ खास मेहमान। अभी आपने मेरी पुरानी वीडियो में, जो परसों मैंने वीडियो अपलोड की थी समता आवाज़ टीवी चैनल पर, उसमें आपने देखा था किस तरह दिल्ली पुलिस ने कुछ छात्रों को बेरहमी से, जो कि अभी धरना प्रदर्शन शुरू भी नहीं किया था, उनको बेरहमी से बस के अंदर उनको उठा उठाकर पटका, उनके साथ बदतमीजी की, उनके कपड़े फाड़े गए। यहाँ तक के जो लड़कियाँ थीं, जो कॉलेज की छात्राएँ थीं, उनको भी उठा उठाकर दिल्ली पुलिस ने, महिला पुलिस के होते हुए भी, जो वहाँ पर डीएसपी थे, जो एसएचओ थे, थानाध्यक्ष थे, उन लोगों ने, जेंट्स पुलिस ने उन महिलाओं को भी खुद पकड़ पकड़ कर बस के अंदर धकेला और उनको थाने में ले जाकर बंद किया गया। कनाट प्लेस थाने में उनको बंद किया गया। हमारे साथ हैं आज खास मेहमान शहजाद पूनावाला, तस्लीम पूनावाला और देवाशीष जो बसपा से हैं। आइए बात करते हैं मासूका मानव सुरक्षा कानून क्या है, ये मानव सुरक्षा कानून और आपकी टीम इस पर किस तरह से काम कर रही है।
देखिए, मानव सुरक्षा कानून national campaign against mob lynching, जिसमें तहसीन, देवाशीष जररिया, शहला राशिद और तमाम अलग अलग विचारधारा के लोग शामिल हैं, उन्होंने एक कानून सात तारीख को प्रकाश आम्बेडकर जी के हाथ से पेश किया था कि भीड़ तंत्र में जो हत्याएं होती है वो ना हो, उसका मसौदा पेश किया गया। और अचानक से हमें पता चला है कि प्रधानमंत्री भी बोलना शुरू कर दिए इस मामले पर, पर उनके बोलने से काम चलेगा नहीं। ये मासूका कानून है जो उनको लाना होगा पार्लियामेंट में। अब क्योंकि वो बातें तो करते हैं पर काम करते नहीं हैं प्रधानमंत्री जी, तो तमाम विपक्षी दल के नेता ये तय कर रहे हैं कि 19 जुलाई को साढ़े चार बजे कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में अलग-अलग पार्टीज़ के लोग इस मसौदे को प्रधानमंत्री के सामने रखेंगे, जो हमने ऑलरेडी दिया है उनको, और कहेंगे या तो इसको इस पार्लियामेंट सेशन में लाए, वरना वो खुद प्राइवेट मेंबर बिल बना के इसको लाएंगे। तो ये प्रधानमंत्री के लिए चुनौती होगी कि क्या ये खोखले हुस्न अफरोजी के शब्द देंगे या इस पे कुछ काम भी करेंगे। और इसी की जानकारी तहसीन भाई जो मासूका टीम के कोर मेंबर है, देवाशीष भाई जो बसपा से भी जुड़े हुए हैं, वो आपको बताएंगे, क्योंकि बसपा जैसी पार्टियों ने ऑफिशियली इसको समर्थन भी दिया है।
साथियों, यहाँ मैं आपको एक बात और बताता चलता हूँ कि लगभग पिछले तीन साल से जब से मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री नियुक्त किए गए हैं, लगभग देश के अंदर 20 से ज़्यादा ऐसे मामले हो चुके हैं जहां पर भीड़ ने किसी दलित को, किसी अल्पसंख्यक को, एसटी, एससी और ओबीसी माइनॉरिटी के लोगों को किस तरीके से भीड़ ने कुचल कुचल कर मारा है, पत्थरों से, सरियों से, डंडों से। अभी कुछ दो तीन केस जो अभी बिल्कुल प्रमुखता से मीडिया में उछले, जिसके अंदर के अखलाक केस था, एक सहारनपुर के अंदर केस हुआ है कि लगभग पचपन घर जलाए गए। अभी एक केस हमारा जो अभी बिल्कुल हाल ही का केस है कि सिर्फ गो मांस के शक के ऊपर पूरे परिवार को घर सहित आग के दलदल में डाल दिया गया। इतना सब कुछ होने के बावजूद मात्र एक छोटी सी घोषणा प्रधानमंत्री जी की तरफ से आज एक अखबार में आती है कि जो गो हत्याओं के नाम पर ये लोग बदमाशियां कर रहे हैं वो इसको बंद कर दें। तस्लीम, क्या कहेंगे इस बारे में आप?
देखिए, सबसे पहले तो आपके चैनल के सभी दर्शकों को जय भीम। मैं ये मानता हूँ कि प्रधानमंत्री जी जो है ये आ, इतनी अपनी मन की बात करते हैं। वे अभी हाल ही में इसराइल गए, वहाँ पे एक आ, लड़का मोश लड़के मोशे से मिले, उसको काफ़ी प्यार दिया, सराहा, सारी इंटरनेशनल मीडिया थी। लेकिन प्रधानमंत्री जी से हमारा ये सवाल है कि यहाँ दिल्ली में रविंद्र नाम का एक युवक भी उसको उसको भी भीड़ हत्या ने मारी। सहारनपुर में जो हमारे दलित भाई हुए, जो जिन पे आक्रमण हुआ है, उनसे कब मिलेंगे प्रधानमंत्री जी? जो हमारे रोहित वेमुला है, उनके माता से कब मिलेंगे प्रधानमंत्री जी? जो हमारी नजीब है, उसकी माता से कब मिलेंगे प्रधानमंत्री जी? तो मोशे से मिले, हमें उस पर कोई आ, हम तो अच्छा अच्छा है कि आप मोशे से मिले, लेकिन हमारे भी हिंदुस्तान के जो हमारे दलित बच्चे हैं, मुसलमान बच्चे हैं, जो हमारे अन्य भाग के बच्चे, उनसे भी आप मिले। जो आपके फ़ैन है रविंद्र, उनकी माता है, उनकी बीवी से मिले। तो प्रधानमंत्री जी से सवाल लाजिब उठता है। अहम बात यह है कि जब से हमने मासूका कानून की मांग की है और ये बात चर्चा में आई है आप लोगों के द्वारा मीडिया में, तब से प्रधानमंत्री जी इस चीज़ पर बोलना शुरू कर दिए हैं। लेकिन प्रधानमंत्री जी बोलते हैं, लेकिन इनके जो मंत्री है प्रधानमंत्री जी, ये अखलाक के जो हत्यारे उनके शव पर तिरंगा लपेटते, पहलू खान के जो हत्यारे उनको भगत सिंह कहते हैं, या नकवी साहब पार्लियामेंट में झूठ कहते हैं इनके बारे में। तो कहीं ना कहीं जो प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं इस पर प्रधानमंत्री जी चीज़ एक कहते हैं, उनके मंत्री खुद मंत्री अलग चीज़ कहते हैं। तो प्रधानमंत्री जी अपने मंत्रियों को भी थोड़ा सा वार्निंग दे रहे हैं। और अहम बात यह है कि मासूका कानून जो हम बता रहे थे, जो जिसके ना होते हुए दलित भाई, एस सी, एस टी, जैसे सहारनपुर में हमने देखा, जो जो उन पे जुल्म हो रहे हैं। अब सहारनपुर का आप उदाहरण देख ले तो जितने भी अक्यूज थे सबको छोड़ दिया गया है, सारा उन पे जो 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 उन पे चार्जेस थे सारे चार्जेस ड्रॉप किए गए। तो फिर अगर उन्होंने नहीं किया तो किसने किया सहारनपुर में? तो ये जो मासूका है ये इस चीज़ को रोकेगा। मासूका के चलते कोई भी आदमी भीड़ हत्या या भीड़ भीड़ को हिंसा या भीड़ को उकसाने से नहीं बच सकता। तो मासूका को अगर प्रधानमंत्री जी सीरियस है तो इस पार्लियामेंट सेशन में इसे लागू करे। और सारे विपक्ष के एमपी, सारे विपक्ष के दल, जैसे बसपा है, कांग्रेस है, सपा है, राष्ट्रवादी कांग्रेस है, लेफ्ट है, इस सब ने इस ड्राफ्ट को पढ़ा है, इसे सराहा है, सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जजेस ने पढ़ा है। और ये जो ड्राफ्ट है यही एक देश की समस्या, इस समस्या से मुक्ति पाने का एक हल है। तो प्रधानमंत्री जी इस हल को जल्द से जल्द अपनाएं।
शहजाद भाई, आपके इस जो आपने एक मुहिम छेड़ी है, छात्रों ने मिलकर, युवाओं ने मिलकर जो मुहिम छोड़ी है, इसमें आप क्या समझते हैं कि कौन कौन बड़ी बड़ी राजनीतिक पार्टी इसमें आपके साथ है, या वो मन से साथ देंगी या ऊपरी तौर पर देंगी?
मन से साथ देने की बात है, आपके सामने बसपा के एक नेता भी शामिल यहाँ पे खड़े हैं और इनकी पार्टी ने ऑफिशियली अपने Twitter handle, verified Twitter handle से समर्थन किया है हमारी मांग का। तो बसपा के बारे में और देवाशीष भी बोलेंगे, पर इसके अलावा डॉक्टर शशि थरूर कांग्रेस पार्टी से, दिग्विजय सिंह राज्यसभा से कांग्रेस पार्टी से, एनसीपी के नेता, बसपा के नेता, सपा के नेता, आरजेडी से मनोज झा, लेफ्ट पार्टी से एमबी राजेश जो सांसद है, इसके अलावा तृणमूल कांग्रेस के लोग, जेडीयू से पवन वर्मा जी, मैंने आपको सात आठ नाम तो गिना ही दिए हैं। और आप अपेक्षा कीजिए कि भाजपा के भी लोग इस वीडियो को देखेंगे तो 19 जुलाई को साढ़े चार बजे वो भी आ जाएंगे। प्रधानमंत्री खुद आ जाए और कह दे कि हम लाएंगे इस कानून को, तो जो विपक्ष के नेता हैं उनके लिए तो कोई काम ही नहीं बचेगा। तो हम चाहते हैं कि वो हमारी बातों को सुने, चौदह उन्नीस तारीख को साढ़े चार बजे आए, जैसे बसपा के नेता यहाँ पे शामिल है और आपको कह रहे हैं कि वो लोग इसके, इसको आगे ले जाएंगे।
साथियों, हमारे साथ देवाशीष जी हैं जो बी.एस.पी से हैं और आज मैंने बी.एस.पी के कुछ ट्वीट्स पढ़े जिसमें मासूका मानव सुरक्षा कानून को लेकर उन्होंने बड़े गंभीरता से ट्वीट वो किए हैं। देवाशीष जी, क्या लगता है बहन जी को सबसे बड़ा दलित नेता इस देश के अंदर नहीं पूरे विश्व में माना जाता है और बहन जी का एक ट्वीट आता है दलितों के लिए, तो इसको कहाँ किस नज़रिए से हमें देखना चाहिए?
देखिए, जो मानव सुरक्षा कानून है ये गरीब मजलूमों की लड़ाई लड़ रहा है, क्योंकि जो भीड़ जो हिंसा है उसके शिकार गरीब मजलूम ही ज़्यादातर होते हैं। कोई भी ताकतवर आदमी को जाके उसको हिंसा नहीं करता, उसके साथ ताकतवर आदमी के साथ कोई भी लिंचिंग नहीं करता है। तो जब बसपा गरीब मजलूमों की पार्टी है और जब गरीबों के मुद्दे उठेंगे, जब शोषितों के मुद्दे उठेंगे, वंचितों के मुद्दे उठेंगे, तो बी.एस.पी ऐसी पार्टी रही है जो हमेशा से बोलती आई है और बोलती रहेगी। इसलिए बी.एस.पी का एक रिप्रेजेंटेटिव होने के नाते, उनका समर्थक होने के नाते और बहुजन विचारधारा का अम्बेडकराइट होने के नाते मैं मानव सुरक्षा कानून का जब मुझे इसके बारे में मसौदा मुझे मिला, जब मुझे इसके बारे में पता चला कि ये कानून है जो कि इस देश को भीड़ हिंसा से बचा सकता है, तो मैंने बिल्कुल उसके साथ अपना समर्थन दिया और इसकी टीम में मिलजुल के काम किया हम लोगों ने। जहाँ तक बात आती है इसके लागू होने पर और दूसरी पार्टियों के साथ में आने का, तो अपोजिशन पार्टी से इसे बहुत अच्छा समर्थन हासिल हुआ है, जिसके पास भी हम जाके इस मसौदे की को लेकर उनको रखते हैं और जब उनकी समस्याओं का हम निदान करते हैं, किस तरीके से ये जो कानून है भीड़ हिंसा से हमें बचा सकता है। देखिए, इसमें बहुत अच्छी सी कुछ प्रोविज़न है, मैं कुछ चुनिंदा प्रोविज़न बता देता हूँ आपको कि पहली चीज़ तो ये है कि ये सीधे सीधे जो जिम्मेदारी है वो पुलिस प्रशासन पर डाल देता है ये कानून, क्योंकि क्योंकि कोई भी जो भीड़ है वो एक दो एक दो आदमी के कहने पर नहीं आ जाती, इसके पीछे पूरा तंत्र काम करता है। और पुलिस प्रशासन को ऐसा मालूम ना हो, वहाँ के लोकल एसएचओ को मालूम ना पड़े, ऐसा संभव नहीं है। जैसा सहारनपुर में हमने देखा कि चार पाँच हज़ार लोग दस बारह गाँव से ऐसे ही नहीं जुड़ जाते हैं। तो ये ये कानून सीधे उस एसएचओ की जिम्मेदारी तय करेगा, उसको प्रूव करना होगा कि उसने अपनी ड्यूटी अच्छे से निभाई। अगर वो नहीं निभा पाया है ड्यूटी, अगर प्रूव नहीं कर पाया है तो उसके खिलाफ चार्जशीट फाइल होगी और उसको जेल होगी। साथ ही साथ सहारनपुर के इंसिडेंट में एक और चीज़ सामने आई कि वहाँ पर कंपनसेशन और रिहेबिलिटेशन का प्रोसेस नहीं हुआ। वहाँ पर सबके घर जला दिए गए, उनके घर आज भी जले हुए हैं, उनके उनके पास बर्तन नहीं है खाने के लिए, खाना खाने के अन्न नहीं बचा है। तो ऐसे इस कानून के तहत 25 लाख का हमने मुआवजा स्टेट गवर्नमेंट से 30 दिनों के अंदर देने का प्रावधान किया है। तो इस तरीके से कई ऐसे प्रावधान किए गए हैं जिससे गरीब मजलूमों को उनका हक, उनकी आवाज़ इस मुद्दे पर मिलेगी।
साथियों, एक बात यहाँ पर आपका मैं ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा, मॉब लॉन्चिंग, जिसके ऊपर इन युवाओं ने एक अपना जोश दिखाते हुए कार्य करना शुरू किया है। क्या है हकीकत में ये मॉब लॉन्चिंग? पहले कभी पुराने ज़माने में 10-20 लोग इकट्ठे हुए और उन्होंने अपना एक षड्यंत्र के तहत किसी को मार दिया। वही षड्यंत्र आज फिर चल रहा है। राजनीतिक द्वेष हो, सामाजिक द्वेष हो, जाति द्वेष हो या किसी भी द्वेष भावना से कुछ लोग इकट्ठा होते हैं, उन्होंने किसी को टारगेट किया और उसको मिलजुल कर मार दिया और बहाना कुछ भी बनाकर वहाँ से चलते बने। मैं बहुत बहुत साधुवाद और धन्यवाद देना चाहूँगा इन नौजवानों का जो इस मौज मस्ती की उम्र में, तस्लीम जी मैं आपसे मुताबिक होता हूँ कि इस मौज मस्ती की उम्र में आप युवाओं ने इतना बड़ा जो एक कार्य करने का सोचा है, उसके लिए मैं बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा आपका। आप मुझे बताएं, आपकी क्या ऐसी सोच है, क्या आपने सोचा कि यार इस कॉलेज टाइम में हमें इन युवाओं के लिए, इन दलितों के लिए, इन अल्पसंख्यकों के लिए, S T, S C, O B C, minority के लिए हमें काम करना चाहिए?
जब कन्हैया जिग्नेश मेवानी जो दलित नेता गुजरात के हैं, शैला राशिद में देवाशीष, हम लोग सब एक हुए, शहजाद, तब हम लोगों ने सोचा कि ये एक ऐसा देश है जो फॉरवर्ड गियर में जाने के बदले रिवर्स गियर में जा रहा है।
जी बिल्कुल, सामने कैमरे में देखो।
ऐसा क्यों हो रहा है, हमें इस पर विचार करना होगा। और ये क्या हो रहा है कि जो यंगस्टर्स है वो मॉडर्न टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते ऐसी, आ, ऐसे घटनाएं कर रहे हैं जो प्राचीन है, जो बारबेरिक है, जो किसी भी मॉडर्न सिविलाइज सोसाइटी में नहीं होने चाहिए, और वो एक मॉडर्न टेक्नोलॉजी के थ्रू कर रहे हैं और उसे फैला भी रहे हैं। इसका कारण हम सोचते हैं, हमने जब विचार किया कि सरकार नहीं चाहती कि जो आपको 15 लाख का वादा किया गया था, जो आपको नौकरी का वादा किया था, ये सवाल उठे। इसलिए इस चीज़ को कहीं ना कहीं, जैसे देवाशीष और शहजाद जी ने बिल्कुल सही कहा, एक तंत्र के द्वारा, एक सरकारी तंत्र के द्वारा इसे फैलाया जा रहा है। और हम सब सोचे जब हम एक हुए कि आज हम सब युवा है, लेकिन हम नहीं चाहते कि जब हम 40 साल के हो, 50 साल के हो, 60 साल के हो, हम पिछले, पीछे, पीछे देखकर हिंदुस्तान का इतिहास देखे, तब हमने सोचा कि हमने उस वक्त आवाज़ नहीं उठाई, हम, हम डर गए, हमने आवाज़ नहीं उठाई, और हम इस दर्द के आगे हमें कुछ करना है, हमें आवाज़ उठानी थी और हम ये नहीं चाहते थे कि इतिहास में ये लिखा जाए कि हम लोगों ने कहीं कुछ नहीं किया इस सरकार, इस मनुवादी सरकार के खिलाफ। इसलिए आज हमने ये आवाज़ उठाई और हम जानते हैं कि इंशाअल्लाह ये कानून बनते रहेगा।
नहीं, आखिर में हम सिर्फ इतना कहेंगे कि इस पूरे कानून की एक ही एक प्रेरणा है, वो है बाबा साहेब आम्बेडकर जी का दिया हुआ संविधान। ये कानून कुल मिला के मानव सुरक्षा कानून ही नहीं, संविधान सुरक्षा कानून है। कानून के निज़ाम का हक हमें बाबा साहेब ने दिया है आर्टिकल 21 में, और इसी को बचाने के लिए ये पूरी प्रेरणा रही है और इसीलिए प्रकाश आम्बेडकर जी के शुभ हाथों से इसका जो है विमोचन हुआ। तो मुझे लगता है कि इसके पीछे हम सभी युवाओं की प्रेरणा बाबा साहेब आम्बेडकर जी है और उनका संविधान है।
साथियों, तेईस तारीख को बहन जी का सहारनपुर आगमन, उन्होंने अपने मुख्य वक्तव्य में कहा कि पच्चीस हज़ार रुपये जो हॉस्पिटल में है, पचास हज़ार रुपये जिनके घर जलाए गए हैं, वो बसपा की तरफ से उन्होंने वो अनुदान वहाँ पर घोषणा की और जल्द से जल्द वो अनुदान राशि ड्राफ्ट के जरिए सहारनपुर शब्बीरपुर प्रशासन को भेज दी गई। ये एक मॉब लॉन्चिंग का मैं आपको एक उदाहरण बता रहा हूँ जो इन युवाओं ने अपने कंधे पर लिया है कि प्रशासन किस तरह से उस मॉब लॉन्चिंग का समर्थन दे रहा था कि लगभग एक महीना पहले जो ड्राफ्ट वहाँ पर भेजे गए थे, हम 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 लोगों ने वहाँ पर जाकर डीएम से एसएचओ से सबसे पूछताछ की कि वो पचास हज़ार और पच्चीस हज़ार के पैकेट्स जो हैं बी एस पी पार्टी से आए हैं, वो अभी तक भी जो वहाँ पर पीड़ित परिवार है उनको क्यों नहीं दिए गए। देवाशीष, क्या आपकी पार्टी ने पूछने की कोशिश की पच्चीस हज़ार और पचास हज़ार के जो ड्राफ्ट उन पीड़ितों के को के नाम के जो बने हैं, प्रशासन ने उन लोगों तक पहुंचाए या नहीं पहुंचाए? ये भी एक मॉब लॉन्चिंग का पीड़ितों को और ज़्यादा पीड़ित करने का तरीका है।
देखिए, बिल्कुल ये बिल्कुल ये साजिश नज़र आती है, क्योंकि किसी भी तरीके से जो पीड़ित हैं वो सशक्त होकर अपनी आवाज़ ना उठा पाएँ। देखिए, जो गरीब तबके का आदमी है उसके लिए जब भी उसके साथ ऐसी घटनाएं होती है सबसे पहले उसका रोजगार, उसका व्यवसाय छिन जाता है उससे। ये लोग मजदूरी करते हैं, किसानी करते हैं, खेती मजदूर और किसान हैं, अगर उनके पास उनकी रोजी रोटी का जरिया छिन जाएगा तो वो दाने दाने के लिए मोहताज हो जाएंगे। इसके लिए बी एस पी ने कदम उठाया और बी एस पी ने चेक डिस्ट्रीब्यूशन किया भी, लेकिन प्रशासन ने उसको पहली स्टेज में रोक दिया। उसके बाद फिर से गए। और मैं अगर आपके चैनल के माध्यम से वहाँ के प्रशासन को और योगी सरकार को पूछना चाहूँगा कि कि आप सबका साथ सबका विकास की बात तो करते हो, पर उसको अमली जवाब पहनाने के लिए क्या कर रहे हो? केवल एक दलित राष्ट्रपति का नाम देने से दलितों का उद्धार नहीं हो जाएगा। दलितों का उद्धार इस गरीब मजलूम की कौम को उसका हक हक देकर, उसके संवैधानिक अधिकार देकर ही हो सकेगा। मॉब लिंचिंग करके उनको दबा देने से उनके हक सुरक्षित नहीं रहेंगे। आप चाहे कोई कोविंद बनाओ, चाहे किसी को भी राष्ट्रपति बनाओ, उनके अधिकार ऐसे सुरक्षित होने वाले नहीं हैं।
और इसमें मुझे एक बात कहनी है, जो उत्तर प्रदेश की आप बात कर रहे हो, वही बात अगर आप गुजरात में देखें, जो ऊना में घटना हुई, प्रधानमंत्री जी ने मुख्यमंत्री को तो चेंज कर दिया, लेकिन उसके बाद क्या, जो प्रशासन है उसने कहा कि जो वहाँ के दलित भाई थे जिन पे अत्याचार हुआ था उनको ज़मीन देगी। आज एक साल हो गया ऊना को, प्रधानमंत्री आए, टीवी पर रोए, आज तक उन दलित भाइयों को ज़मीन नहीं मिली है, स्पेशल कोर्ट नहीं हुआ है और ट्रायल ही शुरू नहीं हुआ। तो आप जो इंसाफ की बात करते हो, आप तो इंसाफ देते ही नहीं लोगों को, आप सिर्फ गरीब को दबाना चाहते हो। और ये एक मनु, जो शहजाद भाई ने कहा बिल्कुल सही है, बाबा साहेब आम्बेडकर जी के संविधान को मनुस्मृति से बदलने की एक षड्यंत्र चल रहा है ये सरकार का।
साथियों, भीड़ तंत्र क्या है? सौ आदमी एक ही समाज से इकट्ठा होते हैं, उनके अंदर द्वेष हो, भावना हो या उनका कोई भी कारण हो, वो एक दूसरे समाज पर अटैक करते हैं।
उसके घर के अंदर रखे राशन को जला देते हैं, घर के अंदर रखे बर्तनों को तोड़ देते हैं, घर के अंदर रोज के रोजमर्रा के कार्य करने की चीज़ें, यहाँ तक कि नहाने की बाल्टी तक को इस तरह तोड़ देते हैं कि ये ये परिवार दोबारा से अपना अपना पाए, जो कि मैंने अपनी पुरानी वीडियो में शब्बीरपुर घटना में आपको दिखाया था। शहजाद भाई, ऐसे पीड़ितों के लिए आप लोग जो काम कर रहे हैं वो तो काबिल तारीफ़ है, लेकिन मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ऐसे लोगों के लिए अगर उनके घर जला दिए जाते हैं, बच्चों की मार पिटाई हो जाती है, पूरा परिवार तबाह कर दिया जाता है, उनके पास सर छिपाने की जगह नहीं है, तो आपके मासूका के तहत क्या कुछ उन लोगों को राहत सामग्री पहुंचाने का कुछ इस तरह का काम आप करने वाले हैं?
देखिए, हमारे कानून में स्पष्ट है, जैसे देवाशीष कह रहे थे, कॉम्पनसेशन 25 लाख मिनिमम। इसके अलावा वो अपना केस लड़ पाए उसके लिए वकील का प्रावधान, विटनेस जो है कई बार फिर जाते हैं तो उनके लिए विटनेस प्रोटेक्शन का प्रावधान, ताकि अगर किसी ने देखा है कुछ तो उसको विटनेस प्रोटेक्शन मिलेगी, ताकि वो गवाही दे सके कि इनके साथ ये हादसा हुआ। जैसे जुनैद के मामले में कोई गवाही देने के लिए सामने नहीं आ रहा है। विक्टिम के और विटनेस को राइट्स मिलेंगे। पुलिस पे पुलिस प्रशासन पे पहले ही एक एक प्रिजम्पशन होगा कि उन्होंने अपना काम नहीं किया। और इसके अलावा मान लीजिए केस जाता है और चार्जशीट नहीं फाइल होती, तो रिव्यू कमेटी बोलेगी कि चार्जशीट क्यों फाइल नहीं हुई है, आप चार्जशीट फाइल करिए, ये आईजी लेवल तक का मामला होगा। अगर केस नहीं टिकता है तो उसमें कहीं ना कहीं पुलिस ने कोई कमजोरी दिखाई है तो उस पर भी रिव्यू कमेटी होगी। सात सेशंस कोर्ट के जज के ट्रायल के अंदर ये ट्रायल होगा, ऐसे में ऐसे छोटे नए नए जज के सामने ट्रायल नहीं होगा। पुलिस इंस्पेक्टर का रैंक मिनिमम इंस्पेक्टर रैंक का होगा जो इन्वेस्टिगेशन करेगा इस मामले की, कोई एसएचओ या कोई सॉरी सब इंस्पेक्टर रैंक का इंस्पेक्टर नहीं कर, लेवल का अफसर नहीं करेगा। तो ये सारे प्रावधान मासूका में यही सोच के किए गए। हमने उदाहरण लिए कई सारे, जो ऊना में हुआ, जो सहारनपुर में हुआ, जो जुनैद के साथ हुआ, जो पहलू खान के साथ हुआ, उनकी केस स्टडी बना के क्या क्या कमियां रही, उन कमियों को मद्देनजर रखते ये कानून के प्रावधान बनाए हैं। और इसीलिए शायद इतने भारी मत से सब विपक्षी दल जो है समर्थन कर रहे हैं। सिर्फ प्रधानमंत्री की हामी भरने की देरी है, जो कहते हैं वो करे, जो वॉक द टॉक मैंने कहा वो करे, तो इंशाअल्लाह ये कानून पार्लियामेंट में इसी सेशन में आ जाएगा।
तस्लीम भाई, आप जो 19 तारीख को एक धरना प्रदर्शन कर रहे हैं?
नहीं, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस है।
प्रेस कॉन्फ्रेंस।
तस्लीम भाई, जो आप 19 तारीख को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं उसका मुख्य एजेंडा क्या होगा?
देखिए, इसका मुख्य एजेंडा ये है कि सारे विपक्ष के दल एक हो चुके हैं और सारे विपक्ष के दल एक मंच पर आते कह रहे हैं कि ये कानून को हमने पढ़ा है, इस कानून के ड्राफ्ट को हमने पढ़ा है, ये संविधान के सारे प्रोविजंस को के अंदर फिट होता है और ये कानून जल्द से जल्द पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस होना चाहिए। अब सरकार के ऊपर है, मोदी जी के ऊपर है, उनका बहुमत है, वो इस कानून को लागू करें और जो पीड़ित लोग हैं उनकी जो संकट है उसे दूर करे। लेकिन अगर मोदी जी ये नहीं करेंगे तो अगले सेशन में जितने भी विपक्ष के नेता है वे सारे प्राइवेट मेंबर बिल के द्वारा इसे कानून में इसे पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस करेंगे। इसके अलावा ये जो कानून का ड्राफ्ट है, हम सुप्रीम कोर्ट में जो हमारे पिटिशन है, पीआईएल है, माननीय सुप्रीम कोर्ट के के सामने, जिसके ऊपर जिसके ऊपर माननीय प्रधानमंत्री को ऑलरेडी नोटिस मिल चुका है, उनकी सरकार को ऑलरेडी नोटिस मिल चुका है, वो हम माननीय सुप्रीम कोर्ट के सामने भी रखेंगे। और आपके माध्यम से मैं बता दूं, कई रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस, सीनियर लॉयर्स ने इस ड्राफ्ट को पढ़ा है और उन्होंने सब ने यही एक राय कही है कि ये कानून आज की ज़रूरत है। तो ये कानून, क्योंकि मोदी जी खुद कहते हैं कि गुंडागिर्दी नहीं होनी चाहिए, गौरव धंधा करते लोग, तो उनको उनसे निपटने के लिए अगर मोदी जी ये कानून ले आएंगे तो जो अपनी मन की बात करते हैं वो कान की बात में तब्दील हो जाएगी।
साथियों, ये है हमारे भारतवर्ष के वो नौजवान जिनके कंधों पर इस भारत का पूरा भविष्य टिका हुआ है। ये इसको गर्त में जाने देंगे या इसको ऊंचाइयों तक ले जाएंगे। हमारे साथ भाई शहजाद, भाई देवाशीष और भाई तहसीन हमारे साथ आज एक मुख्य काम के लिए आज हमारे एक बुलावे पर स्टूडियो में आए। मासूका मानव सुरक्षा कानून, जिस कानून की जो डिमांड है वो शायद आज से सत्तर साल पहले जब भारत आज़ाद हुआ था तभी हो जानी चाहिए थी, शायद किन्हीं कारणों से उस समय ये मांग ना रही हो, लेकिन आज हमारे नौजवान इस कानून की मांग कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो है जो किसी चीज़ की डिमांड कर गई की जा रही है। बच्चा जब रोता है तो क्यों रोता है? क्योंकि उसको भूख लगी है, उसकी माँ उसको तभी दूध पिलाती है। अगर इस कानून की मांग की जा रही है, कहीं ना कहीं कुछ घटना घटित हो रही है, तभी इस कानून की मांग ये हमारे इस देश के नौजवान कर रहे हैं। सभी को सैल्यूट। जय भीम, जय भारत।